चलिए आज आप लोगों से mutton stew की recipe share करते हैं। mutton stew अलग अलग तरीक़ों से बनाया जाता है और हमारा तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। वॉक ले लें, आप चाहें तो प्रेशर कुकर भी ले लें और उसमें मैंने लिया है three fourth cup of oil. Mutton मैंने 700 ग्राम्स लिया है, इसलिए three fourth cup of oil है। आप वन के जी लें तो full one cup of oil लें, हाफ़ के जी लें तो हाफ़ कप ऑयल लें। और आ, फिर आपने ये क्रश्ड किए हुए मसाले लेना है। crushed green chillies हैं one table spoon, crushed ginger है one and half table spoon, garlic भी आप चाहें तो क्रश्ड ले लें one and half table spoon पर आ, हमारे थोड़ा घर वाले साबुत लहसुन से थोड़ा चिढ़ते ज़्यादा हैं, इसलिए मैंने पेस्ट ले लिया है। अब इन मसालों को आपने स्टर फ्राई कर लेना है दो मिनट के लिए। दो मिनट में ही अच्छे से इनकी कचान चली जाती है आराम से। आ, लोगों के स्टू बनाने के अलग अलग तरीके होते हैं। ज़्यादातर इसमें बहुत ज़्यादा प्याज और बहुत ज़्यादा टोमेटोज़ डाले जाते हैं, पर हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। थोड़ा सा मेथड डिफरेंट है और टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। आप ट्राई करेंगे, आप आप याद रखेंगे कि आपने कुछ डिफरेंट टाइप का स्टू बनाया था। तो मसालों को आप स्टर फ्राई करें अच्छे से जब तक कि जिंजर garlic की जो कचान है वो चली ना जाए। इन्हें कंटिन्यूसली चलाते रहें, नहीं तो ये तली में लग जाते हैं और फिर वो पूरी ग्रेवी में जब तक ये ग्रेवी बनेगी तब तक वो लगे ही रहेंगे। तो स्टर फ्राई करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट लगेंगे इसको भुनने में। जब ये ऐसा झाग झाग सा आने लगे, ये जैसा ऊपर आ गया, मतलब आपका मसाला जो है वो भुन गया है। अब इसमें आपने अच्छे से वॉश किया हुआ और उसके बाद ड्रेन किया हुआ मटन डालना है। मटन को ड्रेन करके यूज़ करें, because वैसे भी जब आप उसको फ्राई करेंगे ना मटन को, तो उसमें से काफ़ी सारा आ, पानी जो है वो रिलीज़ हो जाएगा। आ, ये जो गोश्त है ये आ, कमर के पोर्शन का गोश्त है, तो इसमें थोड़ी बहुत हड्डियाँ थीं, थोड़ी बहुत बोटियाँ थीं। इसको आपने अब इसमें डाल लेना है अदरक लहसुन के आपके पेस्ट के आ, मसाले में, और फिर इसको तब तक तलना है जब तक इसका रंग जो है वो चेंज नहीं हो जाए। अभी ये जो पिंक पिंक है ये वाइट वाइट सा हो जाएगा। इसको आप चलाते रहें, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको भी अपना कलर चेंज करने में और पानी रिलीज़ करने में। अभी भी मैंने प्याज यूज़ नहीं करी है, टोमेटोज़ यूज़ नहीं करे हैं। आप देखते जाइए कि कहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं। ज़्यादा टोमेटोज़ डालने से ना प्रॉब्लम ये होती है कि उसको आपको बहुत देर तक भूनना भी पड़ता है, चाहे आप चॉप करके डालें चाहे आप प्यूरी बना के डालें। तो अपन टमाटर डालेंगे और दही भी डालेंगे। अब ये देखिए गोश्त ने कलर बदल लिया। अब अपन को क्रश किया हुआ coriander लेना है one and half table spoon, ज़ीरा लेना है one teaspoon, one teaspoon Kashmiri लाल मिर्च, वन टीस्पून नमक, वन tbspn garam masala, One fourth teaspoon of haldi और एक टुकड़ा दालचीनी का। यहाँ जो आपको खड़ा धनिया दिख रहा है ना, ये थोड़ा मैंने ज़्यादा ले लिया था। पता नहीं जहन कहाँ था, जब धनिया निकाल रही थी तो शायद मैं एक किलो के उस हिसाब से मैंने two and half table spoon यहाँ निकाल लिया था। हालाँकि बाद में मैंने उठा लिया, कैसे उठाया वो भी आपको दिखाऊँगी। होता है कुकिंग में सबके साथ होता रहता है, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, मगर ऐसा कुछ भी नहीं है कि रॉकेट साइंस है और उसे अपन सही नहीं कर सकते, सब सही हो जाता है। अब इन मसालों को डाल के आपको गोश्त में इससे पहले तो अच्छे से भून लेना है। कुछ पाँच दस मिनट आप इसे अच्छे से इन मसालों में भूनें सो that ये जितने अपन ने अभी जो मसाले डाले हैं ना, ये भी अपना फ्लेवर इसमें रिलीज़ कर दें। और कोरिएंडर को, धनिए को कूट के डालने का मकसद भी यही रहता है कि उसका अच्छे से फ्लेवर फिर इन चीज़ों में आ जाता है, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। आप अगर पिसा धनिया डालेंगे ना तो उसका कलर जो है ग्रेवी का वो डार्क हो जाएगा, इतनी खुश रंग नहीं बनेगी वो। अब इसके पाँच दस मिनट बाद मैंने इसमें हाफ़ कप tomato puree डाली है। देखिए मैंने हाफ़ कप टोमेटो लिए, मैंने छोटे छोटे दो टोमेटोज़ लिए होंगे, उसकी मैंने प्यूरी बना ली ब्लेंडर में, बस। हाफ़ कप थी, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे। अब इसको भूनेंगे हम पाँच मिनट ताकि अच्छे से जो हमारी tomato puree है वो इसमें मिक्स हो जाए और उसकी भी भुनाई शुनाई हो जाए अच्छे से। तो इसको भी आप भूनते रहें अच्छे से, फुल फे, फुल पे अपना जो स्पून है वो चलाते रहें। देखिए, और यहाँ इस पॉइंट में मुझे रियलाइज़ हुआ था कि धनिया जो है वो ज़्यादा हो गया है। अब इसमें आपने एक ऐसा जोश आने देना है, एक खदकी आने देना है इस तरह से, और इसके बाद इसे ढकेंगे, बट मैं पहले धनिया निकालूं। तो ऐसा कुछ आपके साथ हो तो एक मेटल की छलनी लें, इस तरह की चाय की छलनी हो सकती है या घी वगैरह निकालने के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। और यूँ जैसे मैं निकाल रही हूँ ना, आप इसमें धनिए के जो मोटे मोटे जो दाने थे वो इस तरह से निकाल लें। इसको यूँ शेक कर लेंगे तो उसमें जो भी मसाला आ गया होगा वो वापस नीचे चला जाएगा। अब देखिए, अब उसकी शक्ल भी सही होगी, उसमें ज़्यादा धनिया भी नज़र नहीं आ रहे हैं। अब मैंने इसको फाइव मिनट्स फुल फ्लेम पे रख दिया था और टमाटर प्योरी डाल के मैंने इसको भूना है total ten minutes. Ten minutes आपको भूनने के बाद इसकी शक्ल कुछ इस तरह की नज़र आएगी। इसमें बिल्कुल हमने पानी अभी नहीं डाला है। इसमें जो गोश्त का पानी था वो है, tomato puree में जो पानी रहता है वो है। पानी ऐड करने की अभी नौबत आई नहीं है। आपको टमाटो की प्यूरी के पानी में ही इसको अच्छे से भून लेना है, उससे जो टमाटर की कचान है वो भी चली जाती है। देखिए अभी भी प्याज हमने डाली नहीं है, डालेंगे आगे, घबराइएगा नहीं, स्टू बग़ैर प्याज के नहीं बनेगा, मगर वो अभी नहीं डालेंगे हम। साबुत साबुत स्टू में प्याज जो आती है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, थोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है, इसलिए हम अभी नहीं डाल रहे हैं इसमें।
अब इसको आपको पकने देना है। अभी देखिए अपन ने इसमें टमाटर डाले थे, उसका पानी खुश्क किया था। अब आप इसमें वन एंड हाफ़ कप पानी डालेंगे और फिर इसको आप ढाँक के छोड़ देंगे। वॉक में पका रहे हैं तो मिनिमम हाफ एन आवर आपको छोड़ना पड़ेगा। प्रेशर कुकर में पका रहे हैं तो आपको इससे इतना गलाना है कि मतलब समझें सिक्सटी परसेंट गले ये, क्योंकि अभी इसमें सारे सारे मसाले हमने डाले नहीं हैं, इसलिए आप इसको अभी पूरा नहीं गलाना है आपको। इस जिस भी चीज़ में आप इसे पका रहे हो आपको इसे अभी सिक्सटी परसेंट ही पकाना है। तो ये देखिए मैंने हाफ एन आवर इसे वॉक में छोड़ा था और जब ये खुशबुएँ उड़ना शुरू हुई हैं तो मेरे घर वालों को बहुत तेज़ भूख लग गई थी। तो मैंने क्या करा था कि इसके बाद का जो स्टेप है वो मैंने कुकर में किया था, सो that उसमें उसके बाद में सीटी लगा के इसे जल्दी गला लूँ। अभी ये एक बोटी गली नहीं है, देखिएगा आप, इसको मैंने इतना नहीं गलाया, ये देखिए कटेगी नहीं है। यूँ करने में तो खैर कच्चा गोश्त भी होता तो आ जाता, लेकिन ये पूरी गली नहीं है, ये सिक्सटी परसेंट हुई होगी अभी। अब आपको इस पॉइंट पे इसमें डालनी है प्याज और मिर्ची। आ गई अपनी प्याज। वैसे भी प्याज के बगैर कुछ नहीं होता है। नहीं, पहले दही डालना है। हाँ, दही हाफ कप से भी कम लेना है आपको 700 ग्राम्स के लिए। अगर वन के जी आप गोश्त ले रहे हैं तो वन कप ऑफ दही लें, हाफ़ के जी है तो हाफ़ कप लें। मेरा हाफ़ के जी से ज़्यादा था तो मैंने हाँ, वन मतलब हाफ़ कप कप से ज़्यादा ही लिया था मैंने दही। दही डालने के बाद फाइव मिनट्स भूनना है आपको। अब देखिए मैंने ये कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया था क्योंकि मुझे सीटी लगा के इसे गलाना था, बर्दाश्त नहीं हो रहा था इसके खुशबू से घर वालों को। ये वन कप स्लाइस की हुई प्याज है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं है, थोड़ी सी मोटी है। आप कप से नहीं समझ रहे हो तो 2 मीडियम साइज़ की प्याज ले लें। ये सिक्स टू सेवन खड़ी सूखी लाल मिर्च हैं, तीखी नहीं है बहुत ज़्यादा। अगर आपकी बहुत तीखी वाली हो, जो पतली वाली होती हैं, तो आप कम डाल लीजिएगा। अच्छा, हमने वैसे भी इसमें मिर्चों के नाम पे शुरू में बस थोड़ी सी हरी मिर्चें डाली थी और कश्मीरी लाल मिर्च सिर्फ़ और सिर्फ रंग के लिए डाली थी। ये प्याज और मिर्ची डालने के बाद आप या तो इसमें प्रेशर कुकर लगा लें जैसे मैंने लगाया था और फिर वापस वॉक में कर लिया, या आप वॉक में गलाना चाह रही हो तो वॉक में उसे गला लें। मैंने प्रेशर दिया और एक प्रेशर देना पड़ा, ज़्यादा नहीं, उसके बाद लिड बंद कर दी थी। और ये देखिए ये रेडी हो गया। इसे आप चॉप्ड coriander से सर्व करें और ये मेरे घर वालों को तो बहुत पसंद आई थी। आप भी बनाएं और बताएं कि कैसा बना आपका स्टू।